तालुका में ताज आश्रम सावंगी में सूफी संत पंडित पूज्य भैया जी महाराज की चरण धूलि से पावन ताज आश्रम सावंगी में मकर संक्रांति के अवसर पर हर साल एक भव्य यात्रा का आयोजन किया जाता है। लेकिन बढ़ते कोरोना संक्रमण के चलते इस वर्ष मकर संक्रांति पर लगने वाले भव्य मेले को स्थगित किए जाने की जानकारी हेटी सावंगी के सरपंच अशोक डबरे और आश्रम संचालक गुरुवर बोधोलिया द्वारा दी गई है।
ज्ञात हो हर साल मकर संक्रांति के अवसर पर प्रसिद्ध कथाकार और संतों की पवित्र उपस्थिति में पंडित पूज्य भैया जी महाराज द्वारा रचित प्रार्थना स्त्रोत पर आधारित प्रवचन का आयोजन किया जाता है, जिसे सुनने और पंडित पूज्य भैया जी महाराज के समाधि स्थल के दर्शन हेतु भाविकों के साथ ही क्षेत्र के कई गणमान्य व्यक्ति और ग्रामीण भारी संख्या में पहुँचते हैं। भैया जी महाराज की स्मृति में मकर संक्रांति का पर्व बड़े ही धूमधाम से मनाया जाता है, जिसमें पूरा गांव बिजली की रोशनी और तोरणों से सजाया जाता है। पंडित पूज्य भैया जी महाराज के अनुयायी समूचे महाराष्ट्र के साथ साथ करीबी राज्य मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और देश विदेशों से यहाँ दर्शन हेतु आते हैं, जिससे ताज आश्रम सावंगी को यात्रा का स्वरूप प्राप्त हो जाता है। पिछले दो वर्षों से कोरोना महामारी के संक्रमण और हाल ही में तीसरे चरण के बढ़ते प्रकोप को देखते हुए इस वर्ष मकर संक्रांति पर होने वाली यह यात्रा स्थगित की गई है। हेटी सावंगी के पूर्व सरपंच संजय गोडबोले, ग्राम पंचायत सदस्य और ग्रामीणों ने श्रद्धालुओं और ग्रामीणों के स्वास्थ्य के लिए तीर्थ यात्रा स्थगित होने का स्वागत किया है। सावनेर से INBCN News के लिए किशोर ढूंढेले की रिपोर्ट।